आज अगर हमें नाउजवानों को जादा से जादा रोजगार देना है तो हमें मैनुफेक्चरिंग सेक्टर को बढ़ावा देना पड़ेगा इंपोर्ट एक्ष्पोर्ट की जो स्थिती है उसको संतुलन पैदा करना हो तो हमें मैनुफेक्चरिंग शेक्टर पर बल देना होगा हमारे नव जवानों की जो वीदा है सामर्त है उसको अगर काम में लाना है तो हमें मैनुफेक्चरिंग की ओर जाना पड़ेगा और इसके लिए हिंदुस्तान की भी पूरी ताकत लगें लेकिन विश्व की शक्तियों को भी हम दिमतन देते हैं और इसलिए मैं आज लाल के लिए की प्राचिर से विश्व भर में लोगों से कहना चाहता हूँ Come, make in India, आएए हिंदुस्तान में निर्मान कीजिए दुनिया के किसी भी देश में जाकर के बेचिए, लेकिन निर्मान यहां कीजिए, मैनुफेक्टर यहां कीजिए हमारे पास स्कील है, टैलन्ट है, डिसिप्लिन है, कुछ कर गुजरने का इरादा है हम विश्व को एक सानुकल आउसर देना चाहते हैं क्या यह कम मेक इन इंडिया और हम विश्व को कहें इलेक्टिकल से लेकर के इलेक्टोनिक टाक कम मेक इन इंडिया केमिकल्स के लेकर के फार्मासुटिकल टाक कम मेक इन इंडिया आटो मोबेल से लेकर के एग्रो वैल्यू एडिशन तक come make in India पेपर हो या प्लास्टिक come make in India सम सेटलाइट हो या सम मिरीन come make in India ताकत है मारे देश में आईए मन्यमंतर देता हूं और भावियों भेनो मैं देश के नौजवानों को भी एक आवान करना चाहता हूं विसेश करके उद्योग शेत्र में लगे हुए छोटे छोटे लोगों को आवान करना चाहता हूं मैं देश के टेकनिकल एचुकेसंद ये जूड़े हुए नौजवानों को आवान करना चाहता हूं जैसे मैं विश्वक को कहता हूं मेक इन इंडिया मैं देश के नौजवानों को कहता हूं हमारा सपना होना चाहिए कि दुनिया के हर कौने में ये बात पहुतिने चाहिए मेड इन इंडिया